Question number 9. 7x minus 9 equals 16. This is the linear equation with one variable. तो यह linear equation है क्योंकि इसमें x की power maximum power 1 है. तो यह linear equation हुई और क्योंकि इसमें सिर्फ x variable है, इसलिए यह one variable equation हुई. चलो, अब हम देखेंगे कि हमें x की value find कैसे करनी है? सबसे पहले हम देखेंगे कि अगर मैं 7x minus 9, सबसे पहला हमारा target होता है x को अकेले करना है, x को alone करना है. तो 7x minus 9, तो सबसे पहले इस minus 9 को हमें हटाना होगा. यह minus 9 कैसे हटेगा? अगर मैं left side plus 9 कर दूँ, तो 9 से 9 cancel हो जाएगा. लेकिन अगर मैं left side कुछ plus minus करती हूँ, तो same चीज मुझे right side भी करनी होगी. मैंने plus 9 इधर करा, मुझे इधर भी करना होगा. अब हमने देखा 9 से 9 cancel हुआ, और इधर बन गया 25, लेकिन अभी तो x के साथ 7 भी रह गया multiply में, तो क्यों ना मैं 7 से divide कर दूँ, अगर मैं left side divide कर रही हूँ, तो मुझे right side भी divide करना होगा. तो मैंने दोनों तरफ 7 से divide करा, और 7 से 7 cancel हुआ, x की value है 25 upon 7. In other words, if we want to solve this question, we can see 7x minus 9 equals 16. तो हमें x को केला करना है, तो सबसे पहले minus 9 को उठाओ, और right side ले जाओ. तो क्योंकि minus 9 है, तो उधर जा कि क्या हो जाएगा? Plus 9. अब 7x equal कितना आया? 25. अब हमने देखा, अभी तो x अकेला हुआ ही नहीं, x के साथ में multiply में 7 रह गया. तो हम इस multiply वाले को, क्योंकि multiply वाला जब shift होता है, तो वो कि इधर जाता है divide में. इसी question के जैसे, two practice questions भी given है, इन दोनों practice questions को solve करो, और चेक करो कि क्या आपके answer ये आते हैं कि नहीं नहीं आते हैं, तो इस वीडियो को दुबारा से देखो. और practice करते जाओ. करते दोंकि आते हैं. झाल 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 झाल